हेलो दोस्तों, Let's play Barbie में आप सभी का स्वागत है। यहाँ पर अभी सुबह का टाइम है, इसलिए सब लोग सो रहे हैं। चलिए देखते हैं आज की कहानी में क्या होता है। और इधर से एक बत्तख अपने तीन प्यारे बच्चों को लेकर तालाब की ओर जा रही होती है। <laughs> स्वीटी तो अभी सो रही है, नहीं तो अभी बत्तख के बच्चों के साथ खेलने लगती। चलो बच्चों मेरे साथ इधर उधर मत होना, चलो जल्दी जल्दी। और फिर तभी एक प्यारा सा बच्चा लाइन से निकलकर घर के अंदर जाने लगता है। और फिर बत्तख की मम्मी परेशान होकर अपने बच्चे को आवाज लगा रही होती है, अरे तुम वहाँ कहाँ जा रहे हो, वापस आओ, चलो मेरे साथ, कहाँ जा रहे हो तुम? अरे ये क्या, बत्तख का बच्चा तो यहाँ पर आके बैठ गया है। और फिर बत्तख की मम्मी जोर जोर से उसको डांटने लगती है, अरे तुम यहाँ पर क्यों आ गए हो, चलो मेरे साथ, नहीं तुम्हें कोई पकड़ लेगा। और फिर बच्चा डर के मारे उतर जाता है नीचे। और फिर ये मम्मी मुन्ने को देखने लगती है और उसे लगता है ये भी मेरा बच्चा है और उसे उठाने लगती है। अरे ये क्या, ये तो बतख की मम्मी मुन्ने को भी लेके जा रही है साथ में, अब क्या होगा? और फिर तभी बतख की आवाज सुन के स्वीटी की आंख खुल जाती है। हाँ, अरे इतने सारे बतख की आवाज कहाँ से आ रही है, चलो मैं उठ के देखती हूँ कहाँ से। अरे इतने सारे बतख के बच्चे कितने ज्यादा क्यूट हैं। <laughs> अरे वाह, चलो मैं जाके देखती हूँ। अरे तुम कितने ज्यादा क्यूट हो, अरे वाह कितना ज्यादा सॉफ्ट है ये बच्चा। <laughs> इतने सारे बच्चे, अरे ये क्या है, तो मुन्ना है। अरे बतख की मम्मी मुन्ने को क्यों लेके जा रही है? अरे बतख वो तुम्हारा बच्चा नहीं है, ये मेरा भाई मुन्ना है, दे दो मुझे, उसे मत लेके जाओ प्लीज, दे दो मुझे। <laughs> बतख की मम्मी भी ना, लाओ तो मैं ले लेती हूँ मुन्ने को। अरे अरे तुम तो जा रही हो, दे दो मेरे मुन्ने को। अरे तुम कहाँ पर जा रही हो, दो ना मेरे मुन्ने को। अरे ये तो मेरी बात सुन ही नहीं रही है, चलो मैं उधर से जाके बोलती हूँ उसे। अरे प्यारे बतख, वो तुम्हारा बेबी नहीं है, वो मेरा मुन्ना है, दे दो ना। देखो तुम्हारे पूरे बच्चे हैं, तुम मेरे मुन्ने को क्यों लेके जा रही हो, दे दो मुझे। और यहाँ पर बतख की मम्मी कुछ भी नहीं सुनती है स्वीटी की और वहां से जाने लगती है। अरे अरे तुम्हें मेरी बात सुनाई नहीं दे रही, तुम तो जा रही हो, दे दो मेरे मुन्ने को। अरे ये क्या, ये तो लेके चली गई मुन्ने को, अब मैं क्या करूं? चलो मैं जाके जल्दी से चाची को जगाती हूँ। अरे मुन्ना तुम बिल्कुल भी मत डरना, मैं अभी आ रही हूँ तुम्हें बचाने के लिए। अरे लगता है वो तालाब की ओर लेके जा रही है मुन्ने को, चलो मैं जाके जल्दी से सबको जगाती हूँ। चाची चाचू जल्दी उठिए, जल्दी उठिए। अरे आप लोग ऐसे कैसे सो सकते हैं, जल्दी उठिए, देखिए मुन्ना यहाँ पर नहीं है, वो बतख की मम्मी लेके गई मुन्ने को।
क्या पता कि मम्मी क्या बोल रही सिद्धार्थ जी? अरे स्वीटी तुम सुबह सुबह क्या बोल रही हो, कुछ समझ में नहीं आ रहा। क्या बतख? अरे जब आप लोग सो रहे थे तो बतख की मम्मी अपने बच्चों के साथ आगे मुन्ने को भी उठा के लेके चली गई उस तरफ। मैंने उसे बहुत ही ज्यादा बोला कि वो तुम्हारा बेबी नहीं है, फिर भी उसने मेरी कोई बात नहीं सुनी और वो मुन्ने को लेके चली गई। लगता है वो तालाब की ओर लेके गई है। चलो हमें जल्दी चलना होगा उसे बचाने के लिए। क्या पता कि मम्मी मुन्ने को लेके चली गई। अरे मुन्ना तो मेरे पास ही सोया था, मुझे पता कैसे नहीं चला। अरे पिंकी अब ये सब सोचने का टाइम नहीं है, ये सोचो कि हम मुन्ने को कैसे ढूंढे, आखिर वो किस तालाब में लेके गई होगी। अरे हाँ भाभी आप सही बोल रही हैं, आखिर वो किस तालाब में लेके गई होगी मेरे मुन्ने को, मुझे तो कुछ समझ में नहीं आ रहा है। अब हम मुन्ने को कैसे लेकर आए, कैसे बचाएं? स्वीटी तुमने अच्छे से देखा था क्या? अरे हाँ चाचू मैंने अच्छे से देखा है, वो बतख उस तरफ लेके गई है मुन्ने को। चलो हम भी चलते हैं उस तरफ। अरे पिंकी जी स्वीटी तो उस तरफ बता रही है, लेकिन उस तरफ तो दो दो तालाब है, आखिर हम किस तालाब में जाएं? अरे हाँ एक आइडिया है तो पिंकी जी आप भाभी को लेके छोटे तालाब की ओर जाइए, ठीक है ना, मैं जाके बड़े वाले तालाब में देखता हूँ। अरे हाँ सिद्धार्थ जी ये तो बहुत ही अच्छा आइडिया है, प्लीज मुन्ने को अच्छे से ढूंढना है, हम जा रहे हैं छोटे वाले तालाब में, आप जल्दी से जाइए बड़े वाले तालाब की ओर। अरे हाँ हाँ पिंकी जी मैं अभी जाता हूँ, चलो मैं जल्दी से जाता हूँ, आप लोग भी अच्छे से ढूंढिएगा मुन्ने को। चलो चलो पिंकी अब हम भी बिना देरी किए हुए चलते हैं, सिद्धार्थ तो चला गया है, बस मुन्ना मिल जाए। अरे हाँ भाभी आप सही बोल रही हैं, चलिए चलते हैं। मम्मी मम्मी मुझे भी जाना है, प्लीज मुझे भी लेके चलिए ना, मुझे भी मुन्ने को ढूंढना है प्लीज। क्या स्वीटी तुम्हें भी मुन्ने को ढूंढना है क्या? ठीक है तुम हमारे साथ चलो, पर इधर उधर मत होना, हाँ हमें बहुत ही डर लग रहा है। और हाँ मुन्ने को अच्छे से ढूंढना। ठीक है मम्मी मैं अच्छे से मुन्ने को ढूंढूंगी, चलो चलो चलते हैं, ज्यादा देरी मत करो। अरे हाँ हाँ ठीक है चलो चलो चलते हैं, चलिए भाभी चलते हैं। और यहाँ तालाब में बतख मुन्ने को लेकर तैर रही होती है अपने बच्चों के साथ, लेकिन ये कौन सा वाला तालाब है, सिद्धार्थ वाला या फिर पिंकी वाला, कुछ समझ में नहीं आ रहा है। अरे वाह ये तो स्वीटी आ रही है, चलो मैं जाके देखती हूँ। अरे अरे वाह ये तो यहीं पर है मुन्ने के साथ, देखो तो मुन्ने को लेकर कैसे छुपी हुई है। यहाँ पर आओ प्लीज, मेरे मुन्ने को दे दो ना। और फिर ये बतख स्वीटी की बात सुन के किनारे की ओर आने लगती है। अरे तुम तो आ गई, प्लीज दे दो ना मेरे मुन्ने को प्लीज। और फिर यहाँ पर बतख भाग जाती है। अरे तुम तो बहुत ही ज्यादा शरारती हो, मम्मी चाची जल्दी आइए। अरे भाभी देखिए वो रही बतख मेरे मुन्ने के साथ, देखो तो कैसे तैर रही, कहीं वो गिरा ना दे पानी में। अरे हाँ पिंकी तुम सही बोल रही हो, प्लीज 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 मेरे बच्चे को दे दो मुझे, प्लीज यहाँ पर आओ ना प्यारी बतख, मेरे मुन्ने को दे दो ना।
तुम्हारे पास तो इतने सारे बच्चे हैं। अरे देखिए ना भाभी, बतख तो मेरी कोई भी बात नहीं सुन रही है, वो तो एकदम पीछे की ओर हो जा रही है। अब हम क्या करें, लगता है हमारे मुन्ने को नहीं देना चाहती है। और तालाब भी देखो ना कितना गहरा है, हम वहाँ पर जा भी नहीं सकते हैं, आखिर क्या करें। भाभी मुझे तो लगता है बतख की मम्मी हमें जानबूझ के परेशान करने के लिए ऐसा कर रही है। अरे कहीं मेरा मुन्ना इसे पसंद तो नहीं आ गया है, इसीलिए उसे पालना चाहती होगी, इसीलिए नहीं दे रही है। अरे प्यारे बतख प्लीज मेरे मुन्ने को दे दो ना, प्लीज प्लीज। अरे वाह स्वीटी, लगता है तुम्हारी बात उसने समझ लिया है। आ जाओ प्यारे बतख, दे दो मेरे मुन्ने को, प्लीज दे दो। अरे वाह रुक जाओ, मैं लेती हूँ। और फिर यहाँ पर बतख वापस चली जाती है। अरे चाची अब तो मुझे बहुत ही ज्यादा गुस्सा आ रही है, हमें जानबूझ के चिढ़ा रही है बतख, अब हम क्या करें। हमें तैरना नहीं आता ना, इसीलिए कुछ ज्यादा ही हमें चिढ़ा रही है। पर हम करें क्या, आखिर क्या करें, मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा।
अरे अरे तुम सब चुप हो जाओ, श्श, देखो किनारे की तरफ मैं पकड़ने की कोशिश करती हूँ मुन्ने को। अरे अरे आ, आ, अरे अरे भाभी संभल के संभल के क्या कर रही हैं आप? अरे
अरे थैंक यू तुम्हारा पिंकी, मैं तो गिरने वाली थी पानी में, तुमने मुझे बचा लिया।
अरे हाँ भाभी संभल के।
अरे मुझे लगा मैं मुन्ने को उठा लूंगी, लेकिन मैं ही गिरने वाली थी तालाब में।
अरे चाची चाची मुझे एक बहुत ही अच्छा आइडिया आया है, उससे हमारा मुन्ना मिल जाएगा हमें।
क्या स्वीटी, तुम्हें क्या आइडिया आया है बताओ प्लीज जल्दी।
अरे हाँ कान मुझे दीजिए, मैं बताती हूँ। अरे देखो ना इसके बच्चे किनारे पे तैर रहे हैं, चलो हम इसके बच्चे को पकड़ लेते हैं। <laughs> अरे वाह स्वीटी, तो बहुत ही अच्छा आइडिया है। अच्छा रुक जाओ मैं पकड़ती हूँ। हाँ अब वो कुछ भी नहीं कर पाएगी। और फिर पिंकी एक बच्चे को पकड़ लेती है। अरे प्यारे बच्चे इधर आओ इधर आओ, कहाँ जा रहे हो, इधर आओ। <laughs> मैंने पकड़ लिया। और यहाँ पर बतख की मम्मी देख लेती है और चिल्लाने लगती है, देखो मम्मी बतख हमने तुम्हारे बच्चे को पकड़ लिया है, ये ये अब नहीं देंगे हम। अरे हाँ अब हम तुम्हारे बच्चे को नहीं देंगे, हम लेके जा रहे हैं। अरे अब चिल्लाने से कोई फायदा नहीं है, चलो चलो भाभी चलते हैं, चलो स्वीटी, चलो प्यारे बच्चे अब मैं तुम्हें पालूंगी, ठीक है ना, चलो। <laughs> अब मजा आया, चलो चलो चाची चलते हैं। <laughs> बड़ी आई। और फिर बतख की मम्मी बहुत ही ज्यादा परेशान हो जाती है। अरे तुम इतनी जोर जोर से चिल्ला क्यों रही हो? अरे तुम तो मेरे मुन्ने को देना चाहती हो इसीलिए किनारे पे आ गई ना। ठीक है मैं तुम्हारे बच्चे को छोड़ देती हूँ, जाओ प्यारे बच्चे तुम भी जाओ, आराम से तैरो, ठीक है ना।
लाओ बतख मेरे मुन्ने को भी दे दो। अरे प्यारे मुन्ने आ जाओ मेरे गोद में। <laughs> चलो अच्छा हुआ।
चलो तुम तो बहुत ही ज्यादा अच्छी हो बतख, तुमने हमारे मुन्ने को दे दिया, शुक्रिया तुम्हारा। अब तुम अपने बच्चों के साथ अच्छे से तैरो। हाँ।
अरे लेकिन सिद्धार्थ तो अभी तक नहीं आया। अरे मैंने बड़े वाले तालाब में हर जगह ढूंढ लिया है, चलो जाके देखता हूँ पिंकी जी को मिला मुन्ना कि नहीं। पिंकी जी आप यहाँ पर हैं क्या? अरे वाह आपको तो मुन्ना मिल गया, यहीं पर था क्या?
अरे हाँ सिद्धार्थ जी देखिए ना, ये बतख हमारे मुन्ने को यहीं पर लेके आई थी, वो तो शुक्र है कि उसने दे दिया। चलो अच्छा हुआ कि आप भी आ गए।
अरे हाँ पिंकी जी मैंने मुन्ने को बहुत ही ज्यादा ढूंढा, मुन्ना मिला ही नहीं, तो मैंने सोचा कि वहां पर चलता हूँ। चलो अच्छा मुन्ना मिल गया, चलो चलो घर चलते हैं, जल्दी चलो।
अरे वाह स्वीटी, तुम्हारा आइडिया तो काम कर गया, तुम तो बहुत ही ज्यादा समझदार हो। <laughs> चलो चलो अब घर चलते हैं जल्दी से। अरे चाची हम इतनी दूर आए हैं तो प्लीज मुझे थोड़ा सा तैरने दीजिए ना, मुझे तैरना है, प्लीज प्लीज। अरे स्वीटी लेकिन तुम कैसे तैरोगी, यहाँ पर तो कुछ भी नहीं है तैरने के लिए तालाब में। देखो ना मैंने वहां पर देखा, ये वहां पर पड़ा हुआ था, प्लीज मुझे इसे तैरने दीजिए ना, उसके बाद मैं घर चली जाऊंगी। मैं इस पे बैठ के आराम से तैरूंगी चाची, प्लीज मुझे तैरने दीजिए ना। अच्छा ठीक है स्वीटी, थोड़ा सा तैर लो फिर हम साथ में चलेंगे। हाँ ठीक है चाची, thank you, आप बहुत ही अच्छी हैं। अरे पिंकी देखा तुमने, स्वीटी भी ना कितनी ज्यादा शरारती है, देखो कैसे पानी में तैरने लगी ये लड़की भी ना। अरे अभी तो हमने चाय भी नहीं बनाया है, सुबह सुबह ही आ गए। अरे हाँ भाभी थोड़ा सा रुक जाइए फिर चलेंगे। दोस्तों अगर आपको हमारी ये कहानी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ हमारी वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब कर दें। Thank you for watching.